Hello friends, welcome to our YouTube channel Bank Employees News. आज के इस वीडियो में हम आपके साथ All India Bank Employees Association के लेटेस्ट सर्कुलर के बारे में बात करेंगे। ये सर्कुलर तीन सात को इशू किया गया है। इसमें आईबीए के साथ पिछली वेज सेटलमेंट के जो भी पेंडिंग इश्यूज थे उसके बारे में बात की गई है। United Forum of Bank Unions ने आईबीए के साथ दो सात को मीटिंग की थी और उसी के बारे में ये सर्कुलर है। यूनियंस ने स्ट्राइक नोटिस इशू किया था और उसी स्ट्राइक नोटिस को डेफर करने के बाद ही ये मीटिंग हुई है। इस मीटिंग में सभी यूनियंस के जनरल सेक्रेटरीज ने पार्टिसिपेट किया था और आईबीए की तरफ से मेंबर्स ने पार्टिसिपेट किया था। इस मीटिंग में जिन भी इश्यूज़ पे डिस्कशन हुई है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो फाइव डेज़ Banking की बात हुई है। फाइव डेज़ Banking के लिए आईबीए ने और जस्टिफिकेशंस मांगे हैं और उन्होंने कैश ट्रांजैक्शन, Banking आवर्स और टोटल वर्किंग आवर्स के बारे में भी डिस्कशन किया है। इसके बाद आईबीए ने कहा है कि आईबीए इसके बारे में ज़रूर हायर अथॉरिटीज़ और स्टेक होल्डर्स के साथ बात करके डिसीजन लेगी। नेक्स्ट पेंशन अपडेशन की बात हुई है। आईबीए का कहना है कि बैंक्स को काफ़ी एडिशनल कॉस्ट देनी पड़ रही है पेंशन को फंड करने के लिए, इसीलिए जितने भी 1986 से लेके 2002 तक के पेंशनर्स हैं उनकी पेंशन अपडेट होगी और यूनिफॉर्म रेट पे पेंशन दी जाएगी। नेक्स्ट पेंशन स्कीम में भी इम्प्रूवमेंट की बात की गई है कि जो पेंशन है वो 50% ऑफ the basic लगनी चाहिए। इसके साथ साथ आईबीए के साथ पेंशन स्कीम में इम्प्रूवमेंट की भी बात हुई है। पेंशन जो कि पहले 33 इयर्स की सर्विस के बाद लगती है, यूनियंस ने डिमांड की है कि 20 साल की सर्विस के बाद भी पेंशन लगाई जानी चाहिए और लास्ट 10 मंथ्स और लास्ट मंथ की पेंशन जिस जो भी ज़्यादा होती है वही एम्प्लॉय को पेंशन देनी चाहिए। इसके साथ साथ जो पेंशन है वो 50% ऑफ the basic पे लगनी चाहिए। डीए स्कीम में भी चेंज की बात की गई है कि जो 2016 का बेस इंडेक्स है उसे 100 के इक्वल कर देना चाहिए, क्योंकि जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है वो भी इसी पर बेस है और डीए भी डायरेक्ट इसी पर बेस होना चाहिए। नेक्स्ट यूनियन ने स्टाफ वेलफेयर फंड की बात की है कि बैंक्स का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसके अकॉर्डिंग ही स्टाफ वेलफेयर फंड होने चाहिए, ना कि नेट प्रॉफिट के अकॉर्डिंग। आईबीए ने कहा है कि वो इस इशू के बारे में ऑलरेडी गवर्नमेंट से बात कर रहे हैं और नेक्स्ट मीटिंग में इसके बारे में डिसीजन लिया जाएगा। नेक्स्ट जितने भी एम्प्लॉयज़ विद डिसेबिलिटीज़ हैं उन्हें जो ट्रैवलिंग अलाउंस है, कन्वेंस अलाउंस है, वो 400 से इंक्रीज़ करके 600 पर मंथ दिया जाएगा। नॉर्थ ईस्ट सिक्किम, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश में काम करने वाले गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को स्पेशल अलाउंस मिलता है। उसी की तर्ज पर यूनियन ने आईबीए से बैंक्स में भी इसकी डिमांड की है। पिछली सेटलमेंट के कुछ इश्यूज़ अभी तक बैंक्स की तरफ से पेंडिंग है और उन्होंने आईबीए से क्लैरिफिकेशन मांगी है। इसमें से एक एक्स सर्विसमैन एम्प्लॉयज़ की फिटमेंट के बारे में भी है, उसके बारे में भी आईबीए की इंटरनल कमेटी के साथ इशू चल रहा है और वो इस पर नेक्स्ट मीटिंग में डिसीज़न लेंगे। रिटायरीज के लिए मेडिकल insurance स्कीम को इम्प्रूव करने की बात की गई है कि बैंक्स को चाहिए कि मिनिमम बेसिक पॉलिसी जिसका कि प्रीमियम Bank दे वो सभी रिटायरीज को मिलना चाहिए और इसके बाद अगर कोई भी रिटायरीज इस insurance में कुछ एडअप करना चाहते हैं तो वो एडिशनल सम एश्योर्ड पे करके उसमें ऐड ऑन करवा सकते हैं। नेक्स्ट, बैंक्स में यूनिफॉर्म Banking बिजनेस आवर्स की बात की गई है कि बैंक्स में जो कैश ट्रांजैक्शन आवर्स हैं, बिजनेस आवर्स हैं, वो भी फिक्स होने चाहिए। आईबीए ने इस इशू को भी एग्जामिन करके नेक्स्ट इसके बारे में एडवाइजरी जारी करने की बात की है। नेक्स्ट, यूनियन ने रिटायरमेंट बेनिफिट्स पर इनकम टैक्स से एग्जेम्पशन की डिमांड की है। जितने भी रिटायरमेंट बेनिफिट्स हैं, ग्रेचुटी, लीव एनकैशमेंट और एनपीएस में जो फोर परसेंट एडिशनल कंट्रीब्यूशन है वो टैक्स फ्री होनी चाहिए। आईबीए का कहना है कि वो इस मैटर को स्टडी करेंगे और गवर्नमेंट के साथ टेकअप करेंगे। नेक्स्ट, सभी बैंक्स पीएलआई के लिए अपने अपने अकॉर्डिंग प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन यूनियन ने डिमांड की है कि आईबीए सभी बैंक्स को क्लैरिफिकेशन सेंड करे ताकि यूनिफॉर्म गाइडलाइंस अप्लाई हो सकें पीएलआई की इम्प्लीमेंटेशन पे। इसके बाद जितने भी ऑफिसर ऑर्गेनाइजेशंस के पेंडिंग इश्यूज हैं उसके बारे में बात की गई है, जिसमें कि एलएफसी के बारे में क्लैरिफिकेशंस, पेंशन की बात की गई है और चाइल्ड केयर लीव की बात की गई है। तो फ्रेंड्स, कल की मीटिंग में यही सारी डिस्कशंस हुई हैं जो कि पिछली सेटलमेंट के बारे में पेंडिंग थी। उम्मीद करते हैं कि जल्द ही ये सारे इश्यूज रिजॉल्व हो जाएंगे और नेक्स्ट सेटलमेंट के लिए आईबीए के साथ मीटिंग्स हो पाएंगी। आज के इस वीडियो में इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।